नमस्कार विद्यार्थी मित्रों, यूथ एजुकेशन चैनल में आप सबका स्वागत है। आप इस एजुकेशन चैनल में नए हो तो वीडियो को सब्सक्राइब और ऑल नोटिफिकेशन बटन दबाए कि जैसे ही हमारा आने वाला सभी वीडियो आपको आसानी से मिल सके। विषय सामाजिक विज्ञान, कक्षा आठ, चैप्टर टू, हमारे आसपास क्या है, पार्ट टू में जलावरण और वातावरण के बारे में पढ़ाई की। आज इस वीडियो में हम जीवावरण के बारे में पढ़ाई करेंगे। तो बच्चों चलो हम देखते हैं कि जीवावरण के बारे में विशेष जानकारी प्राप्त करते हैं। तो पृथ्वी के मुदावरण, जलावरण और वातावरण के जिस भाग में जीव सृष्टि फैली हुई है जिसे जीवावरण कहते हैं। तो बच्चों आपको ये वाला प्रश्न एग्जाम में पूछा जा सकता है कि जीवावरण किसे कहते हैं। तो जीवावरण पृथ्वी के मुदावरण, जलावरण और वातावरण के जिस भाग में जीव जीव सृष्टि फैली हुई होती है उसे जीवावरण कहते हैं। पृथ्वी पर जीवावरण एक महत्वपूर्ण आवर, आवरण है। ये जो जीवावरण आवरण है वो बहुत महत्वपूर्ण और आवश्यक आवरण है। सौर परिवार में पृथ्वी ही एक ऐसा ग्रह है जिस पर जीवावरण है। सौर परिवार और सौर मंडल में पृथ्वी ही एक ऐसा ग्रह है जिस पर जीवावरण है। पृथ्वी पर कोई जीव सृष्टि में वनस्पति, प्राणी और जीव जंतुओं और मानव का समावेश होता है। पृथ्वी पर ही जीव सृष्टि में वनस्पति, प्राणी और जीव जंतुओं और मानव का समावेश होता है। हम सब भोजन और दूसरी बहुत सी चीज वस्तुओं जीवावरण में से ही प्राप्त करते हैं। हम सब और मनुष्य को आवश्यक भोजन और दूसरी जरूरी ऐसी जो चीजें चीज वस्तुओं होती है जिसे कि जीवावरण में ही हमें प्राप्त होती है। वनस्पति और प्राणी के बिना हम जीवित नहीं रह सकते हैं। वनस्पति और प्राणी के बिना हम जीवित नहीं रह सकते हैं। हमारे अस्तित्व का और निर्वाह का आधार जीवावरण ही है और हमारे अस्तित्व का और निर्माण का आधार जीवावरण है, जिसे दो भागों में बांटा गया है, जिसे दो भागों में बांटा गया है, एक अजैविक और दूसरा जैविक। यानी कि बच्चों ये भी आपको प्रश्न पूछा जा पूछा जा सकता है तो आप नोट कर सकते हो।
कि जैसे दो भागों में बांटा गया है, अजैविक और जैविक। अजैविक विभाग में मृदावरण, जलावरण और वातावरण का अध्ययन किया गया है। जैसे कि अजैविक जो है उस विभाग में मृदावरण, जलावरण और वातावरण का अध्ययन किया गया है, जबकि जैविक विभाग में वनस्पति, प्राणी और सूक्ष्म जीवाणुओं के अध्ययन का समावेश किया गया है। तो बच्चों ये यहाँ तक आप नोट कर सकते हो कि जैसे ही अजैविक विभाग में मृदावरण, जलावरण और वातावरण का अध्ययन किया जाता है और जैविक विभाग में वनस्पति, प्राणी और सूक्ष्म जीव जंतुओं के अध्ययन का समावेश किया गया है। तो विचार कीजिए में बच्चों हम देखेंगे हमारे आसपास रही हुई जीव सृष्टि में से कोई एक सृष्टि नष्ट हो जाती है तो उनका हमारे जीवन पर क्या प्रभाव पड़ता है। जो बच्चों हमारे आसपास रही हुई जीव सृष्टि में से कोई एक सृष्टि नष्ट हो जाती है तो हमारे जीवन पर उसका बहुत असर पड़ता है। उदाहरण के रूप में पक्षियों का अस्तित्व न रहे तो उदाहरण के रूप में हमें जो जीव सृष्टि होती है तो उसके साथ प्राणी पशु पक्षियों भी होने ही चाहिए। अपने शिक्षक के साथ चर्चा कीजिए। मनुष्य मनुष्य अपने कार्य से पृथ्वी को प्रदूषित करे तो इन आवरणों को कुछ नुकसान हो होगा क्या? यानी कि मनुष्य अपने कार्य से पृथ्वी को प्रदूषित करे तो इन आवरण की कुछ नुकसान होगा क्या? तो बच्चों उस आवरण को नुकसान होता है। तो बच्चों हम आगे का पेज देखेंगे। तो यहाँ पे दिया गया है बच्चों दो पॉइंट पाँच में पर्यावरण के तत्व यहाँ पे दिया गया है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे बीच में दिया गया है पर्यावरण का घटक, पर्यावरण के घटक। तो ये आप देख रहे हैं अजैविक घटक, ये जो दिखाई दे रहे हैं आपको अजैविक घटक है और ये दिखाई दे रहे हैं जैविक घटक। तो जैविक घटक में हम देख सकते हैं जिसमें प्रकृति आ सकता है, ये बादल दिखाई दे रहे हैं, ये पेड़ दिखाई दे रहे हैं और ये गांव का चित्र दिखाई दिया है, वो प्राकृतिक है। और यहाँ पे अजैविक घटक में आप यहाँ पे देख सकते हैं जैसे कि ये कंपनी बनी हुई है, ये रास्ते बने हुए हैं और ये मंदिर मस्जिद बने हुए हैं, वो मानव सर्जित है, मानव से निर्माण किया है। उसके बाद आप यहाँ देख सकते हैं मानव, तो यहाँ पे परिवार दिया गया है, यहाँ पे बहुत सारे लोग दिखाई दे रहे हैं और यहाँ पे।
भी दिखाई दे रहे हैं। तो बच्चों यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे पर्यावरण के घटक, ये अजैविक है, ये ये अजैविक है और ये जैविक है और ये मानव है। तो पर्यावरण के दो घटक है बच्चों, आप दो पॉइंट पाँच के पर्यावरण के तत्वों के बारे में समझे और तस्वीर अच्छे से देखें। तो बच्चों हम आगे का पेज देखेंगे। तो उसमें दो पॉइंट छः की मानचित्र यहाँ पे दिया गया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दो पॉइंट छः की मानव प्रवृत्ति का आवरण पर प्रभाव कैसे पड़ता है, ये यहाँ पे दिखाई दे रहा है। ये बच्चों आप देख रहे हैं, ये खेत है, यहाँ पे किसान खेत जोत रहा है और यहाँ पे कंपनी है। तो कंपनी का पानी सीधे नाले में जाता है। तो नाले में ये आप देख रहे हैं गाय भैंस जो है वो पानी पी रहा है और ये लाइन जो आप दिख रहे हैं, ये सीधे नल का पानी जो है वो खेत में जा रहा है। खेत का नुकसान होगा, फायदा होता नहीं है। और यहाँ पे आप जो देख रहे हैं गैस जो दिख रही है और आकाश में क्या उड़ रहे हैं, पक्षी उड़ रहे हैं, पंछी उड़ रहे हैं, तो उसके श्वास में भी जा सकते हैं। उसी तरह वो हानिकारक होता है। तो हम दो पॉइंट छः में मानव प्रवृत्तियों का आवरण पर भी असर होता है। तो बच्चों आप शांति से ये तस्वीर देख सकते हैं। तो बच्चों आइए बच्चों हम आगे का पेज देखेंगे। तो मनुष्य अपने विकास के लिए न जाने कितनी प्रवृत्तियाँ जाने अनजाने करता है, यानी कि मनुष्य जो है अपने विकास के लिए जाने अनजाने कई प्रवृत्तियाँ करता रहता है, जिससे अनेक आवरणों का संतुलन बिगड़ जाता है। जिससे इस प्रवृत्ति के कारण आवरणों का संतुलन बिगड़ जाता है। जैसे कि खनिज प्राप्त करने के लिए अधिक खनन, यानी कि खनिज ज़्यादातर प्राप्त करने के लिए अधिक खनन यानी कि वो खुदाई करता है, उस खुदाई से भी नुकसान होता है। भूमिगत परमाणु परीक्षण यानी कि भूमि पर करने वाले परीक्षण, उससे भी नुकसान होता है। खनिज तेल खोजने के लिए बहुत गहराई तक खुदाई और यानी कि खनिज तेल प्राप्त करने के लिए खोजने के लिए बहुत गहराई तक यानी कि बहुत गहराई तक खुदाई करने पर भी नुकसान होता है। आवश्यकता से अधिक पाताल कुआँ तैयार करना जैसी प्रवृत्तियाँ, यानी कि जितनी जरूरी हो उतना ही उतना ही नहीं परंतु अधिकतर पाताल कुआँ और तैयार करने की जैसी प्रवृत्तियाँ भी नुकसान करती है। करने से मृदावरण का संतुलन बिगड़ जाता है। ये सब प्रवृत्तियाँ जो होती है उससे मृदावरण का संतुलन बिगड़ जाता है। जैसे कि अधिक खनन, भूमिगत परमाणु परीक्षण, खनिज तेल, गहरी खुदाई, पाताल कुआँ जैसी जो प्रवृत्ति होती रहती है उससे मृदावरण का संतुलन बिगड़ जाता है। शहरों और गांवों की अशुद्धि और औद्योगिक कचरा तालाबों में फेंकने से हमारे तालाब प्रदूषित होते हैं। जैसे कि शहरों और गांवों की अशुद्धियाँ, शहरों में होने वाली जो अशुद्धि अशुद्धियाँ होती है और गांवों में होने वाली अशुद्धियाँ होती है और औद्योगिक कचरा यानी कि बड़ी बड़ी जो कंपनियाँ होती है उसमें औद्योगिक कचरा है वो नदी और नाले में फेंका जाता है और उसके बाद तालाबों में भी फेंका जाता है। तो उसी तरह हमारा तालाब भी प्रदूषित हो रहे हैं। गर्मी बढ़ने से दो प्रदेशों का बर्फ पिघलने लगता है। जैसे ही गर्मी बढ़ती जाती है उसी तरह दो प्रदेशों का बर्फ पिघलने लगता है। जहाजों का निरर्थक तेल बहने के कारण और औद्योगिक क्षेत्रों में गंदे और रसायन युक्त पानी का निकाल समुद्री जीवों का विनाश कर रहा है। जैसे कि जहाजों का निरर्थक यानी कि जो उपयोगी नहीं है वो तेल पानी में बहने के कारण और औद्योगिक क्षेत्रों के गंदे और रसायनयुक्त पानी का निकाल यानी कि औद्योगिक बड़ी बड़ी जो कंपनियाँ होती है उसमें यूज़ यानी कि उसका उपयोग न होने पर गंदे और रसायनयुक्त पानी का निकाल समुद्री में यानी कि समुद्र में डालने पर जीव सृष्टि का विनाश कर रहा है, जो जलावरण के लिए भयानक है। यानी कि ये जो है वो जलावरण के लिए भयजनक है। उद्योग कारखाने, पावर स्टेशन और वाहनों द्वारा दूषित हवा वातावरण में मिलती है। जैसे कि बड़े बड़े उद्योग होते हैं, कारखाने होते हैं, पावर स्टेशन और वाहनों द्वारा दूषित हवा वातावरण में मिलती है, उसी तरह भी वातावरण प्रदूषित होता है। वाहनों के अधिक आने वाले क्षेत्रों में कार्बन मोनोऑक्साइड जैसी गैसों का प्रमाण अधिकतर बढ़ जाता है। जैसे कि वाहनों के अधिक जाने।
और आने वाले क्षेत्र में कार्बन मोनोक्साइड जैसी गैसों का प्रमाण अधिक बढ़ जाता है। वृक्षों को काटने से CO2 का प्रमाण बढ़ जाता है। जैसे कि वृक्षों को काटने पर CO2 का प्रमाण बढ़ चुका है और CO2 का प्रमाण अधिक बढ़ने से पृथ्वी पर गर्मी का प्रमाण बढ़ता है। जैसे ही CO2 का प्रमाण अधिक बढ़ने से पृथ्वी पर गर्मी का प्रमाण बढ़ता है। इसी तरह वातावरण पर मानव प्रवृत्ति का प्रभाव पड़ता है। इसी तरह मानव प्रवृत्तियों का वातावरण का सीधा असर पड़ता है। पर्यावरण का शोषण होने से प्रवृत्ति की पोषण कड़ी प्रभावित होती है। जैसे कि पर्यावरण का शोषण होने से प्रकृति की पोषण कड़ी की प्रभावित होती है, जो जीवावरण के लिए नुकसानप्रद है। जैसे कि जीवावरण के लिए वो लाभदायक नहीं, यानी कि नुकसानप्रद है। तो बच्चों, हम देखेंगे प्रवृत्ति प्राकृतिक और मानव सर्जित ऐसी घटनाओं के बारे में लिखिए जिस जिनके द्वारा पृथ्वी के अनेक आवरणों पर ज़्यादातर प्रभाव पड़ता है। जैसे कि प्राकृतिक और मानव सर्जित। प्राकृतिक यानी कि बच्चों के हमने देखा, प्राकृतिक यानी कि जैसे कि पेड़, जंगल और ये बादल दिखाई दे रहे हैं, ये प्राकृतिक हमें यहाँ पे तस्वीर में, तस्वीर बे पॉइंट पाँच पर्यावरण के तत्वों में बताए गए हैं। और मानव सर्जित, मानव सर्जित यानी कि ये मस्जिद दिखाई दे रहे हैं, मंदिर दिखाई दे रहे हैं और कंपनियां दिखाई दे रहे हैं, रास्ते दिखाई दे रहे हैं, ये मानव सर्जित बनाए है। इसके बारे में लिखिए जिनके द्वारा पृथ्वी के अनेक आवरणों पर ज़्यादातर प्रभाव पड़ता है। तो ये सब चीज़ों दो पॉइंट पाँच में पर्यावरण के तत्वों के बारे में हमें बताया गया है, उसका भी ज़्यादातर प्रभाव पड़ता है। तो प्रोजेक्ट अपने आसपास प्रदूषण फैलाने वाली बातें और उनका प्रभाव का अध्ययन और उनके असंभवित असंभवित उपाय का खोज कीजिए। तो बच्चों, यहाँ पर हमारा पेज, यहाँ पर हमारा प्रकरण खत्म होता है। तो बच्चों, आगे स्वाध्याय है, तो स्वाध्याय आप नोटबुक में या कॉपी में लिख सकते हो और एग्ज़ाम के लिए प्रश्न आप याद कर सकते हैं। तो विद्यार्थी मित्रों, जो मेरा वीडियो आपको पसंद आया हो तो सब्सक्राइब, लाइक और अन्य फ्रेंड्स को शेयर करें और कमेंट। करें।